तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर 10th क्लास को पास करने के बाद जो BAMusic का जो कोर्स है वो आखिर कैसे किया जा सकता है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं BAMusic course के बारे में। और दोस्तों अगर आपने 10th या 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 10th या 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई Students का दोस्तों ये डाउट होता है कि how to do BA music course after 10th class, यानी 10th की क्लास को पास करने के बाद जो BAMusic का जो कोर्स है वो आखिर कैसे किया जा सकता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप 10th क्लास पास करने के बाद आपको जो 11th और जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। तो आप चाहें तो आप 11th और जो 12th की जो क्लास है वो आप किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो। तो 12th की क्लास को पास करने के बाद ही दोस्तों आपको इस कोर्स में एडमिशन मिल सकता है। अगर मैं आपसे BAMusic course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो BAMusic का जो कोर्स है वो एक 3 साल का कोर्स होता है, जिसमें कुल 6 सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो दोस्तों 6 महीने तक की होती है, जो कि आज के टाइम में कई सारे ऐसे Students हैं जो इस कोर्स को करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BAMusic course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी, अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।